जय शंकर जी, जय श्री राम, सीताराम। शिवपुराण में वर्णन एक जानकारी जो आप पहली बार सुनेंगे। शिवपुराण में वर्णन है कि जो विवाह के बाद नारी संतान को जन्म देने जा रही है तो जो भी चीज़ पूजा में लाए वो शिवलिंग के मूल भाग पर पूजा की हर सामग्री का स्पर्श कराकर ही शिवलिंग पर चढ़ाए, यानी शिवलिंग की पिंडी पर चढ़ाए, तो इससे संतान को जन्म देने में उसे दिक्कत नहीं होगी, उसकी संतान बहुत अद्भुत पैदा होगी। वहीं व्यापार वाणिज्य के लिए बेटे को अच्छी बहू मिल जाए, बिना लड़ाई झगड़े वाली बहू आए, तो शिवलिंग का जो मध्य का भाग है उस पर पूजा की सामग्री का स्पर्श जरूर कराएं, जिससे अच्छी बहू घर में चल कर आएगी। अगर बच्चों से आप शिवलिंग की पूजा कराते हैं तो जो सामग्री पूजा की चढ़ावें वे पिंडी के ऊपर चढ़ावें, जिससे बच्चे को पढ़ाई लिखाई के लिए कहना नहीं पड़ेगा, बल्कि उसका मन पढ़ाई लिखाई में लगेगा। अगर वृद्ध लोग हैं पूजा करते हैं शिवलिंग की तो वर्णन किया गया है कि उन्हें मोक्ष मिल जाए, उनका उद्धार हो जाए, उनका कल्याण हो जाए, उसके लिए वे पिंडी के ऊपर पूजा की सामग्री जरूर स्पर्श करके चढ़ाएं। तो ये शिवपुराण में एक अद्भुत विधि है जिससे हर उम्र का इंसान अपनी इच्छा को बिना बोले ही महादेव पर ऐसी जगह वस्तु चढ़ाकर अपने लिए वरदान के रूप में जीवन पा सकता है। हर हर महादेव।